चीन की विस्तारवादी नीति, पड़ोसी देशों की ज़मीनों पर कब्जा करने की बुरी नीयत जगह जगह गैर कानूनी अपने चीज़ें बनाने के लिए अपने ही आसियान देशों के बीच में उसकी छवि धूमिल हो रही है। मैं कहूँगी कि कलंकित हो रही है। और यही वजह है कि आसियान देशों के बीच में तेज़ी से बढ़ रहा है भारत का प्रभाव और चीन से हो रहा है उनका मोह भंग। तो क्या सच में आसियान में भारत का दबदबा बढ़ रहा है? क्या है आसियान? कौन कौन से देश हैं इसमें शामिल? और क्या है इनका महत्व? आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे और क्यों उनका चीन से मोह भंग हो रहा है। इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहें। देखो, आसियान देशों के बीच अब भारत का कद तेज़ी से बढ़ रहा है। सिंगापुर के यूसुफ इशाक इंस्टीट्यूट की survey agency I S E A S A ने हाल में आसियान देशों में एक सर्वेक्षण किया। इसमें उन देशों के लोगों में चीन के बजाय भारत के साथ जाने वाले लोगों की संख्या में बड़ा उभार आया है। यूरेशियन टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक चीन के प्रति मोह भंग होने के पीछे अमेरिका के साथ बढ़ता तनाव बड़ी वजह है। बीते वर्ष की तुलना में आसियान देशों में भारत की स्वीकृति में 50 परसेंट से ज़्यादा की वृद्धि हुई है। पिछले वर्ष तक इन देशों में भारत की अप्रूवल रेटिंग 5.1 थी, जो अब 11.3 हो गई है, जो कि एक बहुत अच्छा बढ़ोतरी है। छह देशों की सूची में से ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन व दक्षिण कोरिया के बाद भारत तीसरे स्थान पर है। भारत को ये रेटिंग इस तथ्य के बाद मिली है कि भारत ने रूस के साथ तटस्थ संबंध बनाए रखे हैं। सर्वे से पता चलता है, आसियान में चीन की लोकप्रियता में कमी आई है। 2022 में इन देशों के छिहत्तर दशमलव सात परसेंट लोग दक्षिण पूर्व एशिया में चीन को सबसे प्रभावशाली आर्थिक शक्ति मानते थे, जबकि 2023 में ऐसे लोगों की संख्या घटकर 59.9 परसेंट रह गई है। आसियान देशों के बीच भारत लगातार अपना प्रभाव बना रहा है। अभियान देश इसमें भारत ने 1990 के दशक में लुक ईस्ट पॉलिसी शुरू की थी, जिसे बाद में रिपोर्ट के अनुसार एक्ट ईस्ट ईस्ट पॉलिसी में अपग्रेड किया गया। आसियान देशों में लगातार मज़बूत होती पकड़ के कारण भारत ने रणनीतिक आयाम हासिल किया है।
यूरेशियन टाइम्स ने बताया कि भारत और दक्षिण पूर्व एशियाई देश कई तरह के खतरों से निपटने के लिए द्विपक्षीय और बहुपक्षीय दोनों स्तरों पर अपने रक्षा और सुरक्षा संबंधों को मजबूत कर रहे हैं। इसी यूरेशियन टाइम्स ने बताया कि आसियान सदस्यों के साथ रक्षा सहयोग अब वियतनाम, मलेशिया और थाईलैंड में लड़ाकू जेट पायलटों और पनडुब्बी कर्मचारियों को प्रशिक्षित करने, इंडोनेशिया में लड़ाकू विमानों को बनाए रखने और फिलीपींस को ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइलों का निर्यात करने के लिए तैयार है। इस सहयोग ने हाल ही में आसियान देशों में भारत की छवि में सुधार किया है। दक्षिण पूर्व एशियाई देशों ने भी भारत को एक सैन्य शक्ति के रूप में देखना शुरू कर दिया है। यह पूछे जाने पर कि वे भारत पर भरोसा क्यों करते हैं, तो 18.2 प्रतिशत उत्तरदाताओं ने कहा कि भारत की सैन्य शक्ति वैश्विक शांति और सुरक्षा के लिए है। एक साल पहले 6.6 प्रतिशत उत्तरदाताओं ने इस राय को विकल्प चुना था। इस बार यह संख्या तीन गुना बढ़ी है, जो दर्शाता है कि भारत चीन का विकल्प बन रहा है। आखिर चीन से मोहभंग क्यों? इसी रिपोर्ट के मुताबिक चीन से आसियान देशों का मोहभंग होना उसका आक्रामक रवैया है। पिछले कुछ दिनों से अमेरिका के साथ बढ़ता तनाव प्रमुख वजहों में से एक है। दूसरी तरफ चीन सेना में भारी निवेश कर रहा है। यूक्रेन में रूस की आक्रामकता और चीन रूस के बीच बढ़ती नजदीकियां बताता है कि चीन के इरादे ठीक नहीं है। इसके अलावा ताइवान में लगातार दखल अंदाजी चीन के प्रभाव को लगातार कम कर रहा है। उधर बीते वर्ष की तुलना में आसियान देशों में भारत की स्वीकृति में 50 परसेंट से ज्यादा की वृद्धि हुई है। अब चीन की बौखलाहट क्या है? उसको हर समय किस चीज की चुल रहती है कि बस उसे भारत या दूसरे देशों को नीचे दिखाकर अपने आप को सुपर पावर घोषित करने की वो कगा, कगार पर पहुंचा हुआ है और वो चाहता ही यही है और उसकी वजह से वो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करता ही रहता है। इसके बाद भी चीन के अखबार कुछ और ही कहानियां बयां कर रहे हैं। चीन के सरकारी अखबारी ग्लोबल टाइम्स में प्रकाशित एक लेख में कहा गया है कि भारत के भौगोलिक राजनीतिक झूठ चीन को नुकसान पहुंचा रहे हैं। एक झूठा इंसान दूसरे को झूठा साबित कर रहा है, क्या अजीब विडंबना है। इस में यह भी लिखा गया है कि भारत को आसियान देशों का सम्मेलन नई दिल्ली में करने का पूरा हक है, लेकिन इसका नकारात्मक प्रभाव चीन पर पड़ रहा है।
कुछ हालाँकि आसियान नेताओं की भारत यात्रा चीन को प्रभावित नहीं कर पाएगी। चीन के साथ आसियान आसियान देशों का कुल व्यापार भारत की तुलना में छह गुना अधिक है। इन देशों में चीन का निवेश भी भारत की तुलना में दस गुना अधिक है। आसियान संयुक्त राष्ट्र संघ का एक आधिकारिक पर्यवेक्षक है। इस संगठन के सदस्यों के बीच होने वाले संवाद की आधिकारिक भाषा इंग्लिश ही है। आसियान देशों की सीमाएँ भारत, ऑस्ट्रेलिया, चीन, बांग्लादेश, ईस्ट तिमोर और पापुआ न्यू गिनी के साथ लगी हुई हैं। चौंसठ करोड़ की आबादी वाले इन देशों की जीडीपी 213 लाख करोड़ रुपए है। ये भारत की कुल जीडीपी 159 लाख करोड़ रुपए से 33 परसेंट अधिक है और आबादी आधी, यानी आसियान आर्थिक रूप से भी मजबूत है। आसियान देश यूरोपियन यूनियन, उत्तरी अमेरिका और चीन के बाद दुनिया के चौथे सबसे बड़े निर्यातक हैं। वैश्विक निर्यात में उनकी हिस्सेदारी सात फ़ीसदी के करीब है। भारत और आसियान देशों के बीच कारोबारी रिश्ते तेज़ी से मज़बूत हो रहे हैं। बीते दस सालों आसियान देशों से कारोबार चौवालीस बिलियन डॉलर से बढ़कर 21 से पैंसठ बिलियन डॉलर पहुँच गया है। हालाँकि निर्यात की तुलना में आयात आज भी अधिक है। भारत ने बीते सालों में आसियान देशों के साथ कारोबार तेज़ी से बढ़ाया। 2005 और 6 में भारत अपने कुल आयात का सात फ़ीसदी हिस्सा आसियान देशों से लेता था। आज यह आंकड़ा 10.5 प्रतिशत पहुँच गया है। हालाँकि निर्यात के मामले में मामूली कमी आई है, लेकिन 10 साल पहले तक भारत आसियान देशों में जो निर्यात करता था उसका 50 फ़ीसदी हिस्सा केवल सिंगापुर को जाता था और शेष अन्य नौ देशों को जाता था। आज स्थितियाँ ऐसी नहीं है। अगर हम आसियान पर एक नज़र डालें तो मैं बताना चाहूँगी कि आसियान की स्थापना 8 अगस्त उन्नीस को थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में की गई थी। उस समय इस संगठन में थाईलैंड के अलावा इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस और सिंगापुर थे। ब्रुनेई उन्नीस सौ चौरासी में और वियतनाम को उन्नीस में शामिल किया गया था। फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में लाओस और म्यांमार को इसका हिस्सा बनाया गया। 1999 में कंबोडिया में और में इसका सदस्य बनाया गया। 1976 में आसियान की पहली बैठक हुई, जिसका एजेंडा शांति और सहयोग था। उन्नीस सौ चौरानवे में आसियान में एशियाई क्षेत्रीय फोरम की स्थापना की, उसका उद्देश्य सुरक्षा को बढ़ावा देना था। इसके सदस्य अमेरिका, रूस, भारत, चीन, जापान और उत्तरी कोरिया तेईस सदस्य थे। उन्नीस सौ बानवे में भारत आसियान का क्षेत्रीय संवाद भागीदार और उन्नीस सौ छियानवे में पूर्ण सदस्य बन गया। चीन की भी कोशिश है कि उसे भी आसियान का पूर्ण सदस्य बना दिया जाए।
2015 में मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में आयोजित इसकी बैठक में आर्थिक नीति पर एक बड़ा फैसला लिया गया, जिसमें सभी सदस्य देशों को मिलाकर आर्थिक समुदाय बनाने का फैसला लिया गया। 31 दिसंबर 2015 में इसको बना भी लिया गया, जिसमें सदस्य कई आर्थिक समझौतों से बंधे हुए हैं। अगर हम आज के हालात पर ध्यान केंद्रित करें तो ये साफ है कि भारत और आसियान के बीच व्यापक विषयों पर साझेदारियाँ इस बात का प्रतीक है कि दोनों पक्षों को समुद्री क्षेत्र में और सकारात्मक ढंग से संवाद बढ़ाने की जरूरत है और दोनों ही पक्षों को समुद्री सुरक्षा जैसे खास चिंता के मसलों पर विशेष ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है। आज भारत एक उभरती हुई सुपर पावर है, जो आसियान एक बड़े बड़ा क्षेत्रीय बहुपक्षीय संगठन है जिसकी बहुत अहमियत है। ऐसे में दोनों ही पक्षों के बीच रिश्तों को नई ऊंचाई पर ले जाने की काफी संभावनाएँ दिखती हैं। हालाँकि दावा ये किया जाता है कि बहुत से द्विपक्षीय और बहुपक्षीय संबंधों के बावजूद आसियान और भारत सीधे सीधे लेन देन वाले संबंध से परहेज करते हैं। यह बात काफी हद तक सही भी है, जबकि ऐसा होने पर दोनों पुराने दोस्तों के बीच में एक मजबूत संबंध देखने को मिल सकता है। लेकिन इसके उलट आज भारत और आसियान के रिश्तों में कई तरह के मतभेद भी देखने को मिल रहे हैं, जो बेहद जटिल और ज़रूरी मसलों पर अलग अलग राय देने के कारण पैदा हुए हैं। इसमें एशिया की सुरक्षा की दुविधा, भारतीय उपमहाद्वीप के मुख्य रूप से भारत की अगुवाई में परमाणु हथियारों का निर्माण, आसियान और भारत के बीच मुक्त व्यापार क्षेत्र AIFTA को लागू करने से जुड़े कई मसले और शक्ति के संतुलन के मुद्दे हैं। शक्ति संतुलन बिठाने में जोखिम इस बात का भी है कि कहीं इससे क्षेत्र के नाजुक रक्षा संतुलन बिगड़ न जाएँ और अराजकता न फैले। लेकिन भारत भारत ही है, इसीलिए भारत आज ऊंचाई पर जा रहा है, जिसके कारण चीन को चुल मच रही है। और वो जी ट्वेंटी के सम्मेलन में भी उसने अड़चने डालने की कोशिश की और अभी भी बोलता फिर रहा है कि भारत ने जानबूझकर यहाँ किया ताकि जो है उससे चीन की छवि बिगड़े, पर असल में ही उसकी आदतों की वजह से ही उसकी छवि बिगड़ रही है। आपका क्या विचार है, कमेंट करके बताएँ। धन्यवाद।